अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। सुबह का समय हो गया, यहाँ पर उठ गए। आज का ब्लॉगिंग में हम क्या क्या करेंगे आप लोग के पास शेयर करेंगे। अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम ब्लॉगिंग चैनल में छोटा सा एक रेसिपी लेकर के आए, बहुत ही सिंपल और आसान तरीका से हम बना करके आप लोग के पास शेयर करेंगे, ज़रूर आप लोग का पसंद आएगा। चलिए यहाँ पर हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम एक कटोरा लेंगे और कटोरा में यहाँ पर हम दो चाटू जैसा यहाँ पर हम बेसन डालेंगे। देखिए यहाँ पर हम बेसन डालेंगे कटोरा में। अब बेसन डाल करके हम कैसे यहाँ पर हम रेसिपी को तैयार करेंगे दिखाते हैं आप लोग को। वीडियो में बने रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग को पता चलेगा ये वाला रेसिपी हम कैसे बना करके हम तैयार किए हैं एकदम झटपट और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है दोस्तों। अब यहाँ पर हम दो चाटू यहाँ पर बेसन डालने के बाद थोड़ा सा यहाँ पर हम नमक डालेंगे और नमक डालने के बाद यहाँ पर हम पर हम एक चुटकी जैसा हल्दी पाउडर डालेंगे, इसमें थोड़ा सा अच्छी तरह से कलर आएगा। अब यहाँ पर हम हल्दी पाउडर और नमक को डालने के बाद यहाँ पर अच्छी तरह से यहाँ पर हम मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह करके मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा पानी दे करके अच्छी तरह से घोल बना लेंगे। एक ही बार पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। ज़्यादा यहाँ पर बैटर को पतला नहीं करना है, थोड़ा सा ठीक रहेगा तो आपका बहुत ही अच्छी तरह से बन करके तैयार हो जाएगा रेसिपी। और देखिए यहाँ पर हम दोबारा यहाँ पर हम पानी डालेंगे, थोड़ा थोड़ा दे करके अच्छी तरह से यहाँ पर हम घोल को तैयार कर लेंगे। कम समय में बन करके तैयार हो जाएगा, उतना कहीं ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है। अब देखिए यहाँ पर हम बेसन को अच्छी तरह से घोल बना लिए हैं। इसी तरह रखना है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है और ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। इसी तरह रखने से आपका एकदम अच्छी तरह से बन करके तैयार हो जाएगा रेसिपी। अब देखिए यहाँ पर हम आलू बॉयल करके पहले से हम रखे थे। यहाँ पर हम तीन से चार आलू लिए थे, उनको हम काट करके हम लिए हैं। और यहाँ पर हम एक कांटा चम्मच से इस तरह करके हम मैश कर लेंगे। इसमें आपका समय का भी बचत हो जाएगा और आपका बहुत सारा पैसा का भी बचत हो जाएगा। इसमें बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाएगा और आपका बहुत ही कम तेल से आपका ये रेसिपी बन करके तैयार हो जाएगा। बहुत ही कम तेल से आपका बन करके तैयार हो जाएगा ये वाला रेसिपी। अब यहाँ पर हम गाजर और शिमला मिर्चा और टमाटर लिए हैं। देखिए यहाँ पर एकदम छोटा छोटा हम पीस करके हम काटे हैं और काट करके यहाँ पर हम आलू में हम डाल देंगे। जितना छोटा छोटा पीस कीजिएगा उतना ही आपका अच्छी तरह से रेसिपी बन करके तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर हम सब एक ही साथ हम डाल दिए हैं। आप चाहे तो दूसरा भी सब्जी दे सकते हैं, जो जो आपका घर में अवेलेबल है वो दे सकते हैं, प्याज वगैरह, लेकिन यहाँ पर हम प्याज वगैरह नहीं डाले हैं। अब यहाँ पर हम तीन से चार हरी मिर्चा को काट करके हम डाल दिए हैं। सभी ये वाला रेसिपी आप लोग का अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरे दोस्तों।
और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा अदरक घिसा हुआ डालेंगे। आप चाहे तो लहसुन वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम अदरक खाली डाले हैं। यहाँ पर हम क्या क्या मसाला डालेंगे दिखाते हैं आप लोगों को। यहाँ पर हम धनिया पाउडर हाफ़ चम्मच डालेंगे और भुना हुआ जीरा पाउडर हाफ़ चम्मच डालेंगे। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा एक चुटकी जैसा काली मिर्च डालेंगे, इसमें बहुत ही टेस्टी लगता है। यहाँ पर हम काली मिर्च डालने के बाद लाल मिर्चा कुटा हुआ थोड़ा सा डालेंगे, इसमें थोड़ा सा तीखा रहने से अच्छा लगता है खाने में। अब यहाँ पर हम गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच डालेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, पहले भी हम हल्दी पाउडर डाले थे बेसन में। अब यहाँ पर हम यहाँ पर हम एक से डेढ़ कटोरा मुरमुरे डालेंगे, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है इस तरह अगर बना करके खाने से। एक बार इस तरह बना करके खा करके कमेंट करके बताइएगा किस तरह लगा ये वाला रेसिपी। अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरे दोस्तों, और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। बारिश का सीज़न में इस तरह अगर बना करके खाने से बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और बहुत ही कम समय में बन करके तैयार भी हो जाएगा। अब यहाँ पर जो बेसन को घोल करके रखे थे उनको हम डालेंगे। एक ही बार यहाँ पर हम बेसन को नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पर हम डालेंगे। जितना हमको बेसन का ज़रूरत है उतना ही हम यहाँ पर डालेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम एक चम्मच लेंगे और चम्मच से अच्छी तरह से यहाँ पर हम मिला लेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम चम्मच से ही मिलाएंगे, फिर यहाँ पर हम हाथ से मिलाएंगे। अच्छी तरह से चम्मच से मिलाने के बाद हाथ से मिलाएंगे। देखिए यहाँ पर हम हाथ से अच्छी तरह से मसल मसल के मिला लेंगे।
क्या होता है, बच्चा लोग सब्जी खाने नहीं खोजता है, तो अगर इस तरह करके बना करके दीजिएगा तो बच्चा भी आसानी से खा लेगा। जो जो आपका पास सब्जी रहेगा इस तरह मिला करके बच्चा को बना करके दीजिएगा शाम के समय में, तो बहुत ही आसानी से खाएगा और बहुत ही स्वादिष्ट भी लगता है। बारिश का सीज़न में इस तरह बना करके बच्चों को भी दीजिए, बड़े को भी दीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर हम देखिए इतना बड़ा बड़ा सा गोल गोल कर लेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर हम बड़ा बड़ा बनाएंगे और इस तरह करके हम दबा लेंगे। देखिए इस तरह करके पर हम सर्किल जैसा यहाँ पर हम गोल गोल बना लेंगे। बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाएगा। अगर आपके पास समय नहीं है तो ये वाला रेसिपी एक बार बना करके देखिएगा, बहुत ही झटपट बन करके तैयार भी हो जाएगा और आपका गैस का भी बचत हो जाएगा और आपका तेल का भी बचत हो जाएगा। इसमें ज़्यादा गैस का भी खर्च नहीं होता है और तेल का भी खर्च नहीं होगा। बहुत ही कम तेल से आप बना सकते हैं ये वाला रेसिपी। किचन का बहुत ही इसमें बचत हो जाएगा आपका। अब यहाँ पर हम ब्रेड को चूर करके रखे, उनको यहाँ पर इस तरह करके हम लपेट लेके देखिए इस तरह करके हम मिला लेंगे चारों तरफ। अब अच्छी तरह से यहाँ पर हम ऊपर में भी डाल लेंगे।
करेंची करेंची बन करके तैयार हो जाएगा ये वाला रेसिपी और मुंह में घुल जाएगा, इतना ही स्वादिष्ट लगता है खाने में।
एक बार बना करके तो देखिएगा, फिर आप बोलिएगा कमेंट करके ये वाला रेसिपी आप लोग का कैसा लगा। अब यहाँ पर सब में हम लगा लिए हैं, जो हम ब्रेड को चूर करके रखे उनको। अब उसके बाद यहाँ पर मेरा तेल भी गर्म हो गया एक पैन में। तेल को अच्छी तरह से गर्म होने के बाद आँच को कम कर देंगे और कम आँच से यहाँ पर हम इनको फ्राई करेंगे। ज़्यादा देखिए तेल भी नहीं डालें, यहाँ पर बहुत ही कम तेल से बन करके तैयार हो जाएगा। देखिए एक साइड हो गया है, यहाँ पर हम दूसरे साइड पलटा लेंगे। देखिए कलर देखिए कितना सुंदर यहाँ पर एकदम सुनहरा सुनहरा कलर एकदम दिख रहा है, एकदम रेस्टोरेंट और होटल में जो बनाते हैं वो भी फेल हो जाएगा। इतना सुंदर घर में बन करके तैयार हो जाएगा और बच्चा भी आसानी से खा लेगा और बड़े भी आसानी से खा लेगा। जो बच्चा सब्ज़ी नहीं खाता है तो इस तरह करके बना करके दीजिएगा, वो भी खा लेगा। यहाँ पर हम उलट पुलट करके अच्छी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। अगर किचन का पैसा बचाना है तो घर में इस तरह करके बना करके दीजिएगा बच्चे लोग को चाहे बड़े को। मार्केट से ख़रीदने का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा, मार्केट जैसा घर में ही बन करके तैयार हो जाएगा और आपका समय भी नहीं लगेगा। बहुत ही आसानी से बन करके ये वाला रेसिपी आपका तैयार हो जाएगा एकदम झटपट और आपका गैस का भी ज़्यादा खर्च नहीं होगा, बहुत ही कम गैस में आपका ये वाला बन करके तैयार हो जाएगा और आपका जो घर का सामान है उसी से ही बना करके आप तैयार कर सकते हैं ये वाला रेसिपी। यहाँ पर हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे उलट पुलट करके, जैसे इसमें कच्चापन नहीं रहना चाहिए। आँच को इस समय हम कम किए हैं, कम आँच से अच्छी तरह से हम फ्राई कर लिए हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है अगर इस तरह बना करके घर पे खाइएगा तो आपका समय भी नहीं लगेगा और आपका पैसा का भी बचत हो जाएगा, मार्केट से ख़रीदने का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ये छोटा सा रेसिपी आप लोग का ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरे दोस्तों, और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से यहाँ पर हम फ्राई कर लिए हैं सब। देखिए कलर देखिए कितना सुंदर यहाँ पर दिख रहा है और एकदम करेंची करेंची बन करके तैयार भी हो गया है मेरा ये छोटा सा रेसिपी।
अब यहाँ पर हम एक प्लेट में निकाल करके हम दिखाते हैं। देखिए कलर देखिए कितना सुंदर बन करके तैयार हो गया है। बारिश का सीज़न में ज़्यादातर यही सब खाने का मन करता है बच्चा लोग को चाहे बड़े को। मेरा यहाँ पर बारिश हो रहा था तो पूरा परिवार का मन था आज कुछ चटपटा हो जाए, तो सोचे हम एक छोटा सा रेसिपी बना करके हम आप लोग के पास शेयर करेंगे। ये वाला रेसिपी आप लोग का थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरे दोस्तों, और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर हम सब बना करके हम तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम तोड़ करके भी दिखाते हैं। देखिए कितना सुंदर यहाँ पर चटपटा बन करके तैयार हो गया है। आप चाहे तो आलू का टिक्की बोले या तो मुरमुरे का टिक्की बोले, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, मुंह में घुल जाता है, इतना ही स्वादिष्ट लगता है और बहुत ही कम समय में बन करके तैयार भी हो जाएगा। थोड़ा सा भी ये वाला रेसिपी आप लोग का अच्छा लगा तो लाइक शेयर।